Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज Tom has a toothache chapter 1 को हम लोग कम कंप्लीट करेंगे। इसका क्वेश्चन आंसर्स को हम लोग आज कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें आपको थिंक एंड आंसर भी मिल जाएगा और सारे क्वेश्चन का आंसर एक जगह पे मिल जाएगा। तो चलिए, एक्सप्लेनेशन वीडियो का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं Tom has a Toothache. पहला क्वेश्चन लेते हैं, What did Tom wish to be on Monday morning? Tom Monday morning को क्या चाहता है? Tom wishes to be sick on Monday so that he could stay home from school. तो टॉम मंडे को बीमार होना चाहता है, बीमार प्रिटेंड करना चाहता है कि वो बीमार है, दिखाना चाहता है, नौटंकी करना चाहता है कि वो बीमार है, ताकि वो स्कूल से बच सके और घर में रह सके। ठीक है, बहुत सारे बच्चे ऐसे करते हैं। कितने बच्चे ऐसे करते हैं ये तो बोल नहीं सकता, लेकिन लगभग बहुत बच्चे करते हैं। कमेंट करके बताइए सच सच कि कौन ऐसा करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 लेते हैं। What ailments did Tom consider having? Tom को क्या-क्या एल-, एलिमेंट्स जो है वो कंसीडर किया उसको होगा या हुआ, क्या-क्या बीमारी। Tom considered having the ailments of fever, sore toe and toothache. तो ये सब चीज़ जो है, ये सब परेशानी जो है वो इसका बहाना किया था, कंसीडर किया था ये सारे बीमारी को, ये सारे प्रॉब्लम्स को। How did Tom try to get Sid's attention? Tom जो है सिड्स का अटेंशन कैसे पाने का कोशिश कर रहा था, क्योंकि सिड जो है वो सोया हुआ था, सिड उस पर ध्यान ही नहीं दे रहा था। टॉम को क्या चाहिए था? टॉम दिखाना चाहता था कि वो बीमार है, उसका पेट दर्द कर रहा है, उसका प्रॉब्लम हो रहा है, उसको स्कूल नहीं जाना, वो दिखाना चाहता था, लेकिन उसको देखने वाला कोई है ही नहीं वहाँ पे। सिड था तो सिड अपना वो घोड़ा बेच करके सो रहा था। तो वही पूछा है क्वेश्चन में कि टॉम ने आखिर ऐसा क्या ट्राई किया है सिड के अटेंशन को पाने के लिए, सिड को जगाने के लिए, सिड का ध्यान खींचने के लिए। Sid was sleeping and Tom tried to get his attention by groaning. तो टॉम उसका अटेंशन को खींचना, उसका जो ध्यान है उसको खींचने के लिए कराहने लगा। ग्रोनिंग, ग्रोनिंग माने दर्द से कराह रहा था, आ लग रहा है ये तो बहुत दर्द हो रहा है, वो चिल्ला रहा था। But Sid did not responded, लेकिन सिड कोई ध्यान नहीं दे रहा था, सिड का कोई रेस्पॉन्स नहीं था, सिड सोया हुआ ही था। Then he groaned louder to show his pain, फिर वो अपने दर्द को दिखाने के लिए जोर जोर से कराहने लगा। Then he called Sid and drew his attention, और उसके बाद उसने क्या किया, देखा कि वो फिर भी नहीं उठ रहा, तो जोर जोर से चिल्लाने के बाद वो खुद जाके सिड को उसके नाम से पुकार करके उठाया, उसको जगाया, उसका ध्यान को खींचने के लिए। ठीक है, How did Aunt Polly react to Tom's condition? Tom का जो हालत था उस पर आंट पॉली का क्या रिएक्शन था? Aunt Polly did not believed on Tom's condition. Aunt Polly को तो पहले बिलीव ही नहीं हुआ था कि ऐसा हो भी सकता है। बट she went upstairs, लेकिन वो सीढ़ी के ऊपर चढ़ करके गई, सीढ़ी से ऊपर चढ़ के गई, टू सी हिम, टॉम को देखने के लिए, टॉम का हालत देखने के लिए वो सीढ़ी चढ़ के ऊपर गई। When she knew the matter of Tom's sore toe she laughed a little, then cried a little, then did both together. जब उन्होंने उसके टॉम का जो अंगूठा था उसके बारे में, जो सूजा हुआ अंगूठा था उसके बारे में जब वो सुनी, तब वो थोड़ा सा हंसी, थोड़ा सा रोई, और फिर वो हंसी भी रोई भी और बैठ गई। ठीक है। Question number five, what did Aunt Polly want to do to ease Tom's toothache? Tom का टूथेक को ठीक करने के लिए आंट पॉली क्या करना चाहती थी? Why did Tom stop her from doing so? और टॉम ने उनको ऐसा करने से क्यों रोका? Aunt Polly wanted to pull his tooth with a silk thread to ease Tom's toothache. Tom का जो दांत का जो दर्द था उसे उसको छुटकारा दिलाने के लिए आंट पॉली क्या करना चाहती थी? उसका दांत में सिल्क का धागा फंसा करके उसका टूथ को, उसके दांत को खींच करके तोड़ना चाहती थी, निकालना चाहती थी। ठीक है, तो ये सुनकर, ये समझ करके, ये सुन करके टॉम जो है वो काफ़ी अंदर से वो घबराया हुआ था कि आंट पॉली को अगर टूथ के बारे में ये हुआ तो आंट पॉली क्या करेगी, वही सिल्क का थ्रेड लेगी और मेरा दांत को खींच देगी, तो उससे तो दर्द बहुत ज़्यादा होने वाला है। इसीलिए टॉम ने फिर उनको मना करने का कोशिश करने लगा। Tom stopped her from doing so as it would hurt him severely. Tom उनको रोकने लगा कि ऐसा मत करो क्योंकि टॉम को बहुत दर्द होता वैसा अगर वो करती तो। And he was only pretending for a toothache to avoid his school on Monday. और सच बात तो ये है कि वो दांत दर्द उसका था भी नहीं असली में, वो तो प्रिटेंड कर रहा था, वो तो दिखावा कर रहा था कि मुझे दांत दर्द है, और दांत दर्द का दिखावा करता और आंटी सोच लेती कि सच में इसको दर्द हो रहा, बेमतलब का उसका दांत ज़बरदस्ती तोड़ दिया जाता है। तो उसी डर से वो मना कर दिया कि नहीं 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 आप मत करो मत करो, बहुत ज़्यादा दर्द होगा। लेकिन असल में तो उसको कोई दर्द था ही नहीं। इसके बाद बी है, बी में एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है वन, वन नंबर पे, वो एक्सट्रैक्ट को आप बुक से देख के पूरा करेंगे और उसके ऊपर क्वेश्चन जो है उसका आंसर हम लोग करेंगे। He generally began that day with wishing, मैंने डॉट डॉट दिया है, आप आगे क्वेश्चन से देख लेंगे बुक से। Which day does speaker mention here, speaker यहाँ पे कौन सा डे के बारे में बात कर रहा है? मंडे के बारे में बात कर रहा है। What is the word captivity being use to describe here? यहाँ पे कैप्टिविटी वर्ड क्यों यूज़ किया गया, किस चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ किया? कैप्टिविटी, कैप्टिविटी का अर्थ क्या होता है? कैप्टिविटी का अर्थ होता है जेल में बंद रहना, कैप्टिव रहना, कैद रहना, कैद, कैद रहने को कैप्टिविटी बोला जाता है। तो गोइंग, तो ये कैप्टिविटी वर्ड किस चीज़ के लिए यूज़ किया गया है? Going to school is being described by the word captivity here. तो यहाँ पे इस चैप्टर में कैप्टिविटी को क्यों यूज़ किया गया है? स्कूल जाने का जो क्रम है, स्कूल जाने का जो सिस्टम है, उसको कैप्टिविटी बोला गया है। ये टॉम के कॉन्टेक्स्ट में है। टॉम को ऐसा लगता था कि अब मंडे से स्कूल स्टार्ट हो जाएगा तो माना वो एक कैद की तरह हो जाएगा, डेली स्कूल जाना है, स्कूल में बंधे रहना है। तो टॉम को ऐसा लगता है कि वो कैप्टिविटी है, ठीक है, बंधक बन के रहना है, कैदी बन के रहना है, ठीक है। तो कैप्टिविटी का मतलब यहाँ पे going to school. What does this line tell you about the protagonist of this story? अच्छा, प्रोटेगोनिस्ट का मतलब क्या होता है? प्रोटेगोनिस्ट का मतलब होता है मेन किरदार, main hero of the story. यहाँ पे मेन किरदार कौन है इस स्टोरी का? टॉम है। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा क्या गया है, what does this line tell you about the protagonist of this story. तो ये जो ऊपर में दिया गया लाइन है एक्सट्रैक्ट, वो टॉम के बारे में क्या कहता है? प्रोटैगोनिस्ट कौन है? टॉम है। प्रोटैगोनिस्ट मतलब इस स्टोरी का मेन किरदार कौन है। This tells us that Tom had Monday blues and he don't like to go to school on Monday. ये जो ऊपर का लाइन है ये बताता है कि टॉम को मंडे ब्लूज़ है, है ना। बताता हूँ मंडे ब्लूज़ का मतलब क्या होता है। And he don't like to go to the school on Monday, और उसको मंडे ब्लूज़ है और वो स्कूल जाना नहीं चाहता है। मंडे ब्लूज़ का मतलब होता है मंडे का शुरुआत होते होते उसको बहुत ही डाउन फील होना, बहुत ही लो फील होना। सैटरडे संडे छुट्टी बिताने के बाद या संडे छुट्टी बिताने के बाद वीकेंड के बाद मंडे को स्कूल जाने का मन नहीं करता है, ऑफिस जाने का मन नहीं करता है। मतलब बॉडी थोड़ा वीक टाइप का लगेगा, बहुत मतलब आलस लगेगा, आलस जैसा फील होगा, उठने का मन नहीं करता है मंडे को, जनरली मंडे को होता है। फिर ट्यूसडे को आ जाता है, ट्यूसडे आने के बाद फिर जनरली वो ठीक हो जाता है। तो मंडे ब्लूज़ उसी को बोला जाता है जब हम लोग फीलिंग लो, जब हम लोग लो फील करते हैं, लो फील करने को ही हम लोग मंडे ब्लूज़ बोलते हैं, ठीक है। तो टॉम को मंडे ब्लूज़ था, मंडे को उसको मतलब मंडे आते ही उसका स्टार्ट हो जाता था वही सब, ठीक है, कि दांत दर्द करें, कि पेट दर्द करें, कि क्या दर्द करें, कि कैसे करके स्कूल से बचे, वही सब धंधा करना था उसको। इसके बाद ये एक्सट्रैक्ट नंबर टू है, Tom why why didn't you wake me sooner. Tom तुमने मुझे बहुत पहले क्यों नहीं जगाया। तो ये एक एक्सट्रैक्ट लिया गया, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया, who said this line, who said this and to whom. तो इस ये कौन कहा था? Sid said this to Tom. तो सिड ने टॉम को कहा कि अरे तुम, तुमको इतना दर्द हो रहा, तुम हमको पहले क्यों नहीं उठाया। What was making the speaker frightened. तो यहाँ पे स्पीकर को, स्पीकर ऐसा डरा हुआ क्यों है, फ्राइटेंड क्यों है? स्पीकर कौन है यहाँ पे? स्पीकर जो है बोलने वाला कौन है? सिड। सिड यहाँ पे स्पीकर है। सिड क्यों डरा हुआ, क्वेश्चन पूछ रहा है। The miserable condition of Tom making the speaker frightened. मैंने ब्रैकेट में लिख दिया स्पीकर कौन है, सिड है।
ठीक है, आप लिख सकते हैं, आप, आपको ध्यान में रहेगा इसलिए मैंने लिख, लिख दिया यहाँ पे। तो miserable condition of Tom, Tom का जो मिजरेबल कंडीशन था, मिजरेबल मतलब दयनीय स्थिति, बहुत बुरा स्थिति जो था टॉम का, टॉम दर्द से करा रहा था। तो सीड जैसे ही उठा, उठ करके वो देखा उसका कंडीशन बहुत बुरा है, तो ये देख करके टॉम, सीड जो है वो भी काफ़ी डर गया और उसको बोला कि तुम मुझे पहले क्यों नहीं उठाए। What was the speaker doing before saying this. तो ये लाइन के पहले स्पीकर कर क्या रहा था, सीड कर क्या रहा था, सीड तो सो रहा था। The speaker Sid was sleeping before saying this. इसके बाद है think and answer. Think and answer का दोनों क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको धीरे-धीरे सारे चैप्टर्स और नोट्स मिल जाएंगे। सी का वन जो है, why did Tom pretend, pretend to be sick. Tom ने ऐसा बहाना क्यों किया बीमार होने का। Did Aunt Polly care for Tom, क्या ऑन्ट पॉली को, अ, टॉम का केयर था, उसको ध्यान था। Give reasons for your answers. Tom pretended to be sick because he wanted to skip his school and stay at home on Monday. Tom जो है स्कूल को स्किप करना चाहता था, स्कूल से बचना चाहता था और घर पे रहना चाहता था मंडे के दिन में। Yes, Aunt Polly cared for him as she got anxious when she heard Tom's suffering from Sid. Aunt Polly को जैसे ही पता चला सिड के थ्रू, सिड जाके उनको बोला कि वो करा रहा है, वो मरने वाला है, टॉम मरने वाला, तो ये सुन करके, अम, आंट पॉली जो है बहुत व्याकुल हो जाती है। एंग्जियस का मतलब व्याकुल हो जाना, बहुत घबरा जाना, व्याकुल हो जाना, देखना क्या, क्या हो गया, चलो चल के देखते हैं। वो दौड़ करके अपस्टेयर्स गई, सीढ़ी के ऊपर जाके उसको देखी टॉम को, क्या हुआ टॉम को। तो इस तरह से उन्होंने उसका केयर किया, ठीक है। वो एंग्जियस हो गई, इससे पता चलता है कि वो काफ़ी केयर करती है टॉम का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू जो है, ये थोड़ा सा खुद से लिखने वाला टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने आपको हेल्प करने के लिए मैंने लिखवा दिया है, आप थोड़ा मोड़ा इसमें चेंज कर सकते हैं, आपको जितने वर्ड्स में करना है इसको आप कर सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि मैंने जो लिखवाया वही आपको लिखना है। तो पहले इसको सुनिए, समझिए। Tom Sawyer wants to skip school. Tom Sawyer school को स्कूल को स्किप करना चाहता था, but many children around the world do not have the opportunity to go to school. और दुनिया में बहुत सारे लोग, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको स्कूल जाने का मौका भी नहीं मिलता है, और टॉम को मौका मिल रहा है तो टॉम जो है यहाँ पे बहानाबाजी कर रहा है स्कूल नहीं जाने के लिए। और ज़्यादातर, और इस क्वेश्चन को आप पूरा करेंगे, यहाँ डॉट डॉट मैंने दिया है, या बुक से आप पूरा देख लेंगे कि this is specially true of girls who are often not given the chance to go to the school at all. Explain why receiving education is important for every child. तो ज़्यादातर लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाता है। हम लोग गांव देहात में भी देखते हैं कि स्कू-, लड़कियों को ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाता है, लड़कों को पढ़ाया जाता है। सब सोचते हैं लड़की है उसका शादी हो जाएगा, चली जाएगी, लड़की को पढ़ा के क्या होगा, लड़की तो घर का काम करेगी, उससे क्या मतलब है। तो ये जो चीज़ है इसको हटाना है समाज से, ये जो बहुत ही बुरा चीज़ है ये। तो एजुकेशन क्यों इंपॉर्टेंट है हर एक बच्चे के लिए, ये क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। तो इसको आप खुद भी लिख सकते हैं, मैंने हेल्प के लिए आपको थोड़ा सा लिखा दिया है। Yes, many children around the world do not have the opportunity to go to school. बहुत सारे बच्चों को दुनिया में स्कूल जाने का चांस नहीं मिलता है। This depends on many factors या रीजंस। इसके लिए बहुत सारा रीज़न है। The main reason for this is poverty and lack of awareness. इसका सबसे मुख्य कारण है गरीबी। पहला तो गरीबी, गरीब है तो कुछ है ही नहीं, उसको तो अपना खाना जुटाने में दिन बीत जाता है, पढ़ाई कब करेगा वो। गरीबी की वजह से भी स्कूल नहीं भेजा भेजा जाता है बच्चों को। और दूसरा है लैक ऑफ अवेयरनेस, थोड़ा पैसा रहता भी है लेकिन अवेयरनेस नहीं है, जागरूकता नहीं है, जानकारी नहीं है कि पढ़ाई करके क्या हो, होता है, एजुकेशन से क्या फ़ायदा होता है। तो ये सब पता नहीं है लोगों को, खास करके गांव के लोगों को, जहाँ पे सरकारी स्कूल में फ्री एजुकेशन भी दिया जाता है, लेकिन एजुकेशन भले उतना अच्छा नहीं है सरकारी स्कूल में, लेकिन फिर भी बच्चे नहीं जाते हैं पढ़ने के लिए और पढ़ाई होता भी नहीं है उधर, है ना। तो किसी एक चीज़ को हम लोग जिम्मेदार नहीं बोल सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें इसके, इसके लिए जिम्मेदार हैं। तो इसमें लिखने जाएंगे तो चार पांच पेज लिखा जाएगा, तो अभी कितना बड़ा लिखवाएं, तो इसीलिए मैंने हिंट के लिए थोड़ा सा आंसर लिखा है, आप चाहें तो इसको बड़ा कर सकते हैं। This is specially true of girls who are very often not given chances chance to go to school at all. लड़कियों को तो चांस नहीं मिलता है स्कूल जाने का। We can get these type of examples in remote rural areas. दूर दराज के एरिया में, गांव क्षेत्र में हम लोग ये सब चीज़ देखते हैं, ये सब example where poverty and misconception dominates. जहाँ पे गरीबी है, जहाँ पे अंधविश्वास है, मिसकॉन्सेप्शन है, गलत धारणा है। मिसकॉन्सेप्शन माने गलत धारणा कि लड़कियों को पढ़ा के क्या होगा, उसका तो शादी हो जाएगा, वो चली जाएगी, वो तो बच्चा संभालेगी, वो तो घर का काम करेगी, ये सब चीज़ डोमिनेट करता है गांव में। तो ये सब चीज़ों को दूर करने के लिए हमें अवेयरनेस क्रिएट करने करना पड़ेगा लोगों के बीच में कि ऐसा बात नहीं है, लड़कियां आज कदम से कदम मिला करके पुरुष के साथ चल रही है। इवन लड़कियां आजकल पुरुष से भी आगे जा रही हैं। महिला सशक्तिकरण हो रहा है हमारे देश में, हमारा देश आगे बढ़ रहा है महिलाओं के वजह से आगे बढ़ रहा है, महिलाओं का योगदान है हर जगह हर क्षेत्र में। We should create awareness among people about the importance of education and girl education. लोगों के बीच अवेयरनेस क्रिएट करना है एजुकेशन के बारे में और स्पेशली गर्ल एजुकेशन के बारे में, बच्चियों को पढ़ाना चाहिए। Education is an only way by which we can lift our standards. Education ही एक ऐसा तरीका है जिससे हम लोग अपने स्टैंडर्ड्स को बढ़ा सकते हैं और डेवलप our country, और हमारे कंट्री को भी डेवलप कर सकते हैं, है ना। एजुकेशन जो है बहुत ज़रूरी है। एजुकेशन से ही सब कुछ, हमारा देश आगे बढ़ेगा एजुकेशन से ही। एक बॉय चिल्ड्रन को अगर आप पढ़ाते हैं तो उसी तक सीमित रहता है, लेकिन आप अगर गर्ल को पढ़ाते हैं तो वो गर्ल जो है अपने पूरे फैमिली को पढ़ाती है, वो अपने बच्चों को पढ़ाती है, ये ऐसा माना जाता है। तो गर्ल का एजुकेशन भी बहुत ज़रूरी है बॉय के एजुकेशन के साथ साथ। उम्मीद करता हूँ कि चैप्टर आपको अच्छा लगा होगा, क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज अच्छा लगा होगा। आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप अपना फीडबैक फीडबैक देंगे कमेंट सेक्शन में और कमेंट कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।